हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LearningNeed पर। और जैसा कि आपको बहुत दिन से इंतज़ार था कि कब जो है ctet जनवरी 2021, इसको जनवरी ही कहेंगे, यही वही परीक्षा थी जो आपकी 5 जुलाई को होने वाली थी और डिले होते होते आपकी परीक्षा जो है अब जनवरी 2021 में हुई है। उसका रिज़ल्ट, ऑफिशियल रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। तो मैं एक लिंक दे दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से डायरेक्टली आपको मिल जाएगा। C B S E results dot nic dot in में जाके डायरेक्टली आप रिजल्ट देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर एंटर करके सबमिट कर देना है, रिज़ल्ट आपका सामने आ जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि इस बार जो परीक्षा थी उसमें भाषा का जो पोर्शन था वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, थोड़ा सा टफ आया हुआ था। आंसर की भी काफ़ी दिन बाद, जो एक नॉर्मल टाइम होता है उसके काफ़ी दिन बाद जो है जारी की गई थी। तो अब रिज़ल्ट देखकर ये पता चलेगा कि कितने लोग इसको क्वालिफाई कर पाए हैं, कितने लोग नहीं क्वालिफाई कर पाए हैं। और बात करते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स की, तो ctet अपनी तरफ से, सी बी एस ई अपनी तरफ से 90 मार्क्स सभी कैटेगरी के लिए ही क्वालिफाइंग मार्क्स मानता है। लेकिन जो स्टेट होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, वो अपने फॉर्म में आरक्षण देती है। ठीक है, सी बी एस ई कभी आरक्षण नहीं देता है, इस बात को लेकर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। सी बी एस ई आरक्षण नहीं देता है, उसके हिसाब से 90 वाले ही क्वालिफाई हैं। लेकिन क्योंकि स्टेट जो है वो आरक्षण देती है, तो इस वजह से जो भी, अ, O B C and S C and S T category के हैं वो 82 मार्क्स भी अगर आपके आए हैं तो आप क्वालिफाइड ही माने जाएंगे, 82 एंड अबव है तो। और बाकी जो जनरल कैटेगरी से हैं उनके लिए 90 मार्क्स लाना कंपलसरी है। तो फटाफट से जाके आप रिजल्ट देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपका क्वालिफाई हुआ है कि नहीं हुआ है। जिन लोगों का क्वालिफाई हुआ है कॉन्ग्रेचुलेशंस, और जिन लोगों का नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं है, मानते हैं कि दुख वाली बात तो है, लेकिन कोई नहीं, फिर से ctet होगा, 6 महीने बाद फिर से हो जाएगा। तो अब आपको थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस मिल चुका है, उस बेस पे तैयारी को अपना थोड़ा दुरुस्त करके तैयारियां करनी है। सो एक बार जाके ज़रूर अपना रिजल्ट देखिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अगर रुका है तो कितने नंबर से रुका है और मिले हैं तो कितने मार्क्स मिले हैं। So thanks for watching, keep studying and bye bye.